Everyone, good morning to all. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय महाकाल। आप सभी का स्वागत है Wisdom Nursing Classes के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर ऑनलाइन क्लासेस के अंदर। आ, सभी बच्चे एक बार क्लास को लाइक कर देंगे, क्लास को शेयर कर देंगे और चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मॉर्निंग के बज चुके हैं छः और छः बजे हम रोज नया कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं ओनली फॉर 5 मिनट। 5 मिनट के अंदर हम जो है नई नई चीजें सीखते हैं। तो सभी बच्चे इस सेशन को शेयर करेंगे ताकि सभी तक हमारी ये क्लासें पहुंचे और सबको पता चले कि भाई यूट्यूब पे भी इतना प्यारा जो है कॉन्सेप्ट दिया जा सकता है। तो जल्दी से शेयर करेंगे अपनी सभी दोस्तों तक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए जरूर कहेंगे। और आज का हमारा कॉन्सेप्ट है वो आपका है कि एक क्वेश्चन हमारा पूछा जाता है कि जो यूट्रस होता है, देखिएगा समझिएगा इस चीज को कि सर जो यूट्रस होता है, इस यूट्रस का बॉडी वाला पार्ट और सर्विक्स वाले पार्ट का रेशियो पूछा जाता है कि कौन सी एज में जो है वो बॉडी का रेशियो कितना होता है और सर्विक्स का रेशियो कितना होता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। हमारी एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है, तो इसको याद रखिए। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब बच्चा जो है मतलब फीमेल बेबी, भाई यूट्रस कहाँ देखने मिलेगा, फीमेल बेबी दे-, देखने को मिलेगा। तो जब किसी फीमेल बेबी का जन्म होता है तो एट बर्थ के ऊपर, एट बर्थ के ऊपर अगर फीमेल बेबी के यूट्रस को आप देखेंगे तो उसका जो बॉडी वाला पोर्शन है वो आपको छोटा मिलेगा और सर्विक्स वाला पोर्शन जो है वो आपका बड़ा मिलेगा। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि बॉडी और सर्विक्स का रेशियो कितना रहेगा। यूट्रस के बॉडी सर्विक्स की हम बात कर रहे हैं, तो जन्म के समय जो रेशियो रहता है बॉडी छोटा रहता है और सर्विक्स थोड़ा सा बड़ा रहता है, तो वन रेशियो टू, ये क्वेश्चन आपको याद रखना है। पहला क्वेश्चन आपका हो गया। दूसरा है कि जब आपकी प्यूबर्टी आ जाती है, अप टू प्यूबर्टी, प्यूबर्टी तक आपका ये जो रेशियो है वो कितना हो जाता है, तो इक्वल हो जाता है, दोनों की साइज इक्वल हो जाती है, वन रेशियो वन हमें देखने को मिलता है। जब हम बात करते हैं प्यूबर्टी के समय अगर आप किसी फीमेल गर्ल्स या गर्ल्स का यूट्रस चेक करेंगे तो उसके रेशियो की हम बात करते हैं तो बॉडी और सर्विक्स का रेशियो वन रेशियो वन आपको नजर आएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं रिप्रोडक्टिव एज के अंदर। अब देखिएगा जब हम रिप्रोडक्टिव एज की बात करते हैं तो आप सभी को पता है कि बच्चे का जो इम्प्लांटेशन है, जो प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन का जो इम्प्लांटेशन है वो बॉडी पोर्शन में ही होता है। तो हमें यहाँ पे बॉडी पोर्शन जो है वो बढ़ा हुआ देखने को मिलेगा साइज के अंदर एज कंपेयर टू सर्विक्स। तो सर्विक्स से बड़ा आपका बॉडी पोर्शन कब मिलेगा, रिप्रोडक्टिव एज के अंदर, क्योंकि यहाँ पे बच्चे की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छी जगह हमें स्पेस चाहिए होता है, इसलिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं मीनोपोज के ऊपर। तो मीनोपोज की अगर हम बात करते हैं तो उसके अंदर हमारा रेशियो वन रेशियो वन होता है। वन रेशियो वन मतलब अगेन हमारा बॉडी वाला पोर्शन जो है और सर्विक्स वाला पोर्शन है वो दोनों क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं।
ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ऐसा ही एक क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है, वो पूछा जाता है प्लेसेंटा और न्यूबॉर्न बेबी के बारे में। देखिएगा, अगर हम बात करते हैं कि जो प्लेसेंटा होती है, अगर मैं बात करूं प्लेसेंटा के वेट की, अगर हम बात करते हैं तो प्लेसेंटा का वेट कितना होता है, तो आप कहेंगे सर 500 ग्राम होता है। ऐसे ही अगर मैं बात करता हूं तो आपको याद रखना है न्यूबॉर्न बेबी की अगर हम बात करते हैं तो न्यूबॉर्न बेबी के अंदर वेट कितना होता है जन्म के समय, तो आप सभी को पता है सर वो होता है आपका 3000 ग्राम होता है। कितना होता है? 3000 ग्राम होता है। तो अगर मैं यहाँ पे इन दोनों के बीच में रेशियो करूं तो क्या होगा सर, यहाँ पे हमारा रेशियो आएगा एक और यहाँ पे हमारा रेशियो आएगा छह, तो वन रेशियो सिक्स। ये क्वेश्चन पूछा गया है, याद रखिएगा कि प्लेसेंटा और न्यूबॉर्न बेबी में अगर हम रेशियो चेक करते हैं तो कितना रेशियो होता है, वन रेशियो सिक्स हमें जो है वो देखने को मिलता है। तो ये दो रेशियो के क्वेश्चन मैंने आज आपको बताए हैं। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को क्लासें अच्छी लग रही होंगी। आज का आपका क्वेश्चन है वो ये है कि प्लेसेंटा के अंदर जो है ब्लड वॉल्यूम कितना होता है। अगर हम बात करते हैं प्लेसेंटा की बात करते हैं तो प्लेसेंटा में ब्लड वॉल्यूम कितना होता है ये आपको बताना है, और जितना भी ब्लड वॉल्यूम है उसमें से मदर का कितना होता है और बेबी का या फीटस का कितना होता है ये भी आपको साथ के साथ कमेंट बॉक्स में बताना है। उम्मीद करता हूं कि कमेंट सबके आएंगे कि मदर के जो प्लेसेंटा होती है उसमें कितना एमएल ब्लड पाया जाता है, उसमें से कितना एमएल मदर का होता है और कितना एमएल जो है वो फीटस का होता है, ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर डालेंगे। Thank you so much, bye bye and take care to all. Channel को सब्सक्राइब कर लेना, क्लासेस को शेयर करना। Thank you so much.